Hello eleventh class, good morning बच्चों, मैं जॉन मैम बोल रही हूँ, आपकी geography की मैम। तो एक बार फिर से मैं आप सभी geography के बच्चों का इस ऑनलाइन क्लास में स्वागत करती हूँ बच्चों। तो पिछले दिनों हम लोगों ने जो आपकी geography की सेकेंड बुक है, Bharat bhautik paryavaran, है ना, और ये आपकी यूपी बोर्ड की बुक है, माध्यमिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद, ठीक है। तो इस बुक से हम लोग सेकेंड लेसन पढ़ रहे थे और सेकेंड लेसन आपका क्या था बच्चों? संरचना तथा भू आकृति विज्ञान, है ना। और इसका हम लोगों ने भाग दो पढ़ लिया था ना, पिछले दिनों हम लोगों ने इसका भाग दो पढ़ा था। और भाग दो में हम लोगों ने जो भारत के जो प्रमुख भू आकृति जो खंड हैं या भाग हैं, जिसको हम भौतिक भाग भी कहते हैं, इसके बारे में हम लोगों ने पढ़, पढ़ रहे थे, ठीक है, शुरू किया था हम लोगों ने। तो भौतिक भाग की दृष्टि से भारत को इन छह भागों में बांटा गया है। एक बार हम लोग दोहरा लेते हैं इनको। पहला भाग कौन सा है? उत्तरी, उत्तर और उत्तरी पूर्वी पर्वतमाला, जिसको हम हिमालय के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और दूसरा भाग कौन सा है? उत्तरी भारत का मैदान। तीसरा भाग कौन सा देख है? प्रायद्वीप पठार। चौथा भाग है भारतीय मरुस्थल यानी थार का मरुस्थल। पांचवा भाग है समुद्र तटीय मैदान या तटीय मैदान। और छठवां भाग है द्वीप समूह, है ना। तो ये छह भाग हैं। इन छह भागों में से हम लोगों ने पिछले भाग, भाग दो में पहला भाग पढ़ा था, उत्तर और उत्तरी पूर्वी पर्वतमाला यानी हिमालय के बारे में पढ़ा था, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग आज भाग तीन में पढ़ेंगे उत्तरी भारत का मैदान और प्रायद्वीपीय पठार। ये दो भाग आज हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं बच्चों उत्तरी भारत का मैदान। तो उत्तरी भारत का मैदान क्यों बोलते हैं, ये तो हमें पता होना चाहिए ना कि क्यों बोलते हैं उत्तरी भारत का मैदान। तो उत्तरी भारत का मैदान इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये भारत के उत्तरी भाग में, उत्तर में स्थित है ना। ये भारत का दक्षिण भाग है और ये भारत का उत्तर भाग है, तो उत्तर में स्थित है ये मैदान, इसीलिए इसको उत्तरी भारत का मैदान कहा जाता है, ठीक है। इसको सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र का मैदान भी कहते हैं, ठीक है। तो उत्तरी भारत का मैदान जो है वो कहाँ है, ये हम लोगों ने देख लिया। तो ये भारत के उत्तरी भाग में है। और इसको इस तरह से भी बता सकते हैं कि ये हिमालय पर्वत का, हिमालय का जो पर्वतीय भाग है और जो प्रायद्वीप पठार है, इन दोनों के बीच में है, मध्य में है, है ना।
तो ये है इस मैदान की स्थिति। अब चलते ये मैदान बना कैसे है। तो उत्तरी भारत का जो मैदान है बच्चों, इसको तीन बहुत महत्वपूर्ण नदियों ने बनाया है। ये नदियाँ तीनों कौन सी हैं आपको पता है? तो ये नदियाँ हैं आपकी सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र। ये Bharat की बड़ी नदियाँ हैं, विशाल नदियाँ हैं। इन्हीं नदियों के द्वारा बहा कर लाया गया जो जलोढ़ है, जलोढ़ यानी जो अवसाद है, सेडिमेंट्स है, उसके निक्षेप से ही, निक्षेप मतलब जमा होने से, उस अवसाद के जमा होने से ही उत्तरी मैदान का क्या हुआ है, निर्माण हुआ है। ठीक है, इस मैदान की लंबाई कितनी है? तो इस मैदान की लम, कुल लंबाई है लगभग तीन हज़ार दो सौ किलोमीटर, यानी पूरब से पश्चिम, पूरब से पश्चिम मतलब यहाँ असम से लेकर पश्चिम में पंजाब तक, ये पूरी इसकी जो लंबाई है वो है तीन हज़ार दो सौ किलोमीटर। और चौड़ाई इसकी औसत चौड़ाई कितनी है? तो औसत चौड़ाई डेढ़ सौ से लेकर तीन सौ किलोमीटर है, है ना। उत्तरी Bharat का जो मैदान है, है ना, इस मैदान को उत्तर से दक्षिण, यानी उत्तर से दक्षिण का मतलब ये उत्तर और ये दक्षिण, यानी उत्तर से दक्षिण इसको तीन भागों में क्या किया जा सकता है, बांटा जा सकता है, है ना। कौन कौन से तीन भाग हैं? पहला है भाभर का, दूसरा है तराई भाग और तीसरा है जलोढ़ मैदान। तो ये तीन क्षेत्र हैं, भाभर, तराई और जलोढ़। जलोढ़ मैदान जो है इसको भी दो भागों में बांटा गया है, खादर और दूसरा है बांगर। तो हम लोग इनके बारे में पढ़ते हैं कि भावर तराई है क्या, किसको बोलते हैं भावर और तराई का क्षेत्र। तो सबसे पहला आता भावर या भाभर। भाभर का जो क्षेत्र है वो शिवालिक पहाड़ियों के या श्रेणी के समानांतर है। आप इस मैप में देख सकते हैं बच्चों, मैंने ये ऑरेंज कलर से भाभर और हरे रंग से तराई क्षेत्र, और ये है हमारा पूरा ब्राउन कलर से हिमालय। तो जहाँ हिमालय ख़त्म होता है वहीं शुरू हो जाता हमारा भावर और तराई का क्षेत्र। तो भावर जो ऑरेंज वाली लाइन मैंने बनाई है ये पूरा भावर है, और जो लाइट ग्रीन बनाई है ये है तराई का क्षेत्र, ठीक है। और उसके आगे फिर आ जाता है ये जलोढ़ का मैदान, जो गंगा सिंधु है ना का मैदान है, ये आ जाता है फिर हमारा जलोढ़ का मैदान। तो भावर हो गया, तराई हो गया, और तीसरा कौन सा मैदान हो गया, ये जलोढ़ का मैदान। तो उत्तरी मैदान को इन तीन भागों में बांटा जा सकता है, भावर, तराई और जलोढ़ का मैदान। अब चलते हैं भावर क्या है।
भावर का जो क्षेत्र है वो आठ से दस किलोमीटर चौड़ा है, है ना। और ये क्षेत्र जो है वो शिवालिक श्रेणी यानी हिमालय का जो सबसे निचला भाग है जिसको हम शिवालिक के नाम से, तो शिवालिक श्रेणी के दक्षिण में है या शिवालिक श्रेणी के समानांतर ये है ना भाबर का क्षेत्र जो है वो क्या है, विस्तृत है, फैला हुआ है। कितने किलोमीटर की चौड़ाई में? आठ से लेकर दस किलोमीटर। इस क्षेत्र में जो हिमालय से आने वाली नदियां हैं वो अपने साथ जो भारी जल भार लेकर आती, भारी जल का जल भारी जल भार का मतलब है कि अपने साथ बड़े बड़े चट्टान के टुकड़े लेके आती हैं बहा कर, कंकड़ पत्थर रोड़े है ना, ये सब बहा कर लाती हैं। कहाँ से बहा कर लाती हैं? हिमालय से। और हिमालय से जब ये लेके आती हैं तो ये निचले भाग में इस कंकड़ पत्थर और चट्टानों के बड़े बड़े टुकड़ों को क्या कर देती हैं, जमा कर देती हैं। और इसी जमाव को ही यहाँ पर क्या बोलते हैं बच्चों, भाबर के नाम से जाना जाता है। कभी-कभी ये नदियाँ जो हिमालय से आती हैं इन भागों में, वो इन्हीं अवसादों के नीचे क्या हो जाती हैं, दब जाती हैं। यानी वो ये अवसाद इतने ज़्यादा जमा हो जाते हैं, कंकड़ पत्थर चट्टानों के बड़े-बड़े टुकड़े, कि जो नदियाँ यहाँ प्रवाहित होती हैं वो इन अवसादों के नीचे क्या होने लगती हैं, प्रवाहित होने लगती हैं। एक तरह से कहा जाए तो वो गायब, गायब हो जाती हैं, क्योंकि अवसाद का जमाव इतना ज़्यादा हो जाता है कि नदियाँ फिर अवसाद के नीचे प्रवाहित होने लगती हैं। तो ये है बच्चों भाबर का क्षेत्र। अब आता है दूसरा तराई का क्षेत्र। भाबर के दक्षिण में तराई क्षेत्र स्थित है। आप इस मैप में भी देख सकते हो कि ऑरेंज कलर जो है वो भाबर है और ग्रीन जो पट्टी है वो तराई। तो तराई क्षेत्र जो है वो भाबर के दक्षिण में, नीचे है ना, नीचे, नीचे का मतलब दक्षिण में है, तो भाबर के दक्षिण में है तराई का क्षेत्र। ये क्षेत्र जो है तराई का क्षेत्र भी बीस, दस से लेकर बीस किलोमीटर चौड़ाई में विस्तृत है, है ना। यहाँ पर इसकी विशेषता यह है तराई क्षेत्र की, जो भाबर क्षेत्र में जो नदियाँ अवसादों के नीचे प्रवाहित होती हैं, यानी एक तरीके से गायब हो जाती हैं, लुप्त हो जाती हैं, वो नदियाँ तराई क्षेत्र में दोबारा क्या होती हैं, धरातल पर निकलकर प्रवाहित होने लगती हैं। तराई क्षेत्र की एक और खास विशेषता है कि यहाँ ये पूरा क्षेत्र प्राकृतिक वनस्पति से ढका है और जो विभिन्न प्रकार के वन प्राणियों का क्या है बच्चों, घर है। तो ये प्राकृतिक वनस्पति से ढका और विभिन्न प्रकार के प्राणियों का, वन प्राणियों का घर है।
अब आता उत्तरी मैदान का जो तीसरा भाग है, जिसको हम बोलते हैं जलोढ़ का मैदान, है ना। तो भावर तराई के बाद तीसरा भाग है जलोढ़ का मैदान। अब जलोढ़ का मैदान जो है वो कहाँ है? तो तराई के दक्षिण में है, है ना। और ये जलोढ़ यानी अवसादों के जमाव से, यानी जमाव मतलब निक्षेप से बना है। यानी ये मैदान जो है वो अवसाद या जलोढ़ों के, जलोढ़ या अवसादों के निक्षेप से बना है, इसीलिए इस मैदान को जलोढ़ का मैदान कहते हैं। जलोढ़ का मैदान भी दो भाग में बांट सकते हैं, बांगर और खादर। जो पुराना जलोढ़ वाला भाग है, यानी पुराने जलोढ़ से निर्मित जो मैदान है उसको बांगर कहते हैं, और नवीन यानी नई जलोढ़ से निर्मित जो मैदान है उसको खादर कहते हैं। तो पुराने जलोढ़ से निर्मित मैदान बांगर और नवीन जलोढ़ से निर्मित मैदान को खादर कहते हैं। जो हमारी उत्तरी उत्तर भारत का जो मैदान है, इसमें बहने वाली जो नदियां हैं वो विश्व के बड़े बड़े डेल्टाओं का क्या करती हैं, वो निर्माण करती हैं ना। तो इस भाग में बहने वाली जैसे गंगा, ब्रह्मपुत्र, है ना, ये दोनों नदियां मिलकर विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती हैं, और वो है हमारा सुंदरवन का डेल्टा, है ना। तो ये विश्व प्रसिद्ध डेल्टा का निर्माण करती हैं। और कहाँ है बच्चों ये डेल्टा? ये है आपका ये वाला डेल्टा ना, जिसको हम सुंदरवन का डेल्टा कहते हैं, ठीक है। अब चलते हैं बच्चों, ये मैदान चूँकि जलोढ़ मिट्टी से बना है, जलोढ़ मिट्टी जो है बहुत उपजाऊ है, है ना, और इसलिए इस मैदान में विभिन्न प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं। कौन-कौन सी फसलें? जैसे गेहूं है, चावल, गन्ना और जूट। ये इस मैदान की बोई जाने वाली, उगाई जाने वाली महत्वपूर्ण फसलें हैं। तो ये हो गया बच्चों हमारा दूसरा भाग, भारत का उत्तरी मैदान, उत्तरी मैदान, ठीक है। अब चलते हैं तीसरा भाग कौन सा है, वो है प्रायद्वीप पठार। तीसरा भाग कौन सा है? प्रायद्वीप पठार। तो भौतिक भाग की दृष्टि से भारत का तीसरा भाग है वो है भौतिक, अरे सॉरी, प्रायद्वीप पठार। तो प्रायद्वीप पठार है कहाँ? तो ये आप देख सकते हैं इस मैप में, ये है उत्तरी भारत का मैदान, यानी सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र का मैदान, और उसके दक्षिण में है ये आपका ऑरेंज कलर वाला भाग, ये है प्रायद्वीपीय पठार। तो प्रायद्वीप पठार कहाँ स्थित है? उत्तरी भारत के मैदान के दक्षिण में, या सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र के मैदान के दक्षिण में। इसका आकार कैसा है बच्चों? तो आप इसमें देख सकते हो कि इसका आकार त्रिभुजा है, यानी त्रिभुज के आकार का है। ये पठार किस आकार का है? तो त्रिभुज के आकार का, यानी त्रिभुजाकार रूप में फैला हुआ है ना। कितने लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में? लगभग 16 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर इस पठार का विस्तार पाया जाता है, यानी उत्तर से लेकर दक्षिण तक 16 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर इस पठार का विस्तार पाया जाता है। ये भारत का ही नहीं बच्चों, विश्व का है ना प्राचीनतम पठारों में से, प्राचीनतम मतलब पुराने पठारों, प्राचीन पठारों में से एक है। और गोंडवाना लैंड, गोंडवाना लैंड जो हमारी पृथ्वी का, धरती का सबसे प्राचीन भाग है ना, तो गोंडवाना लैंड का ही ये भाग है। इस पठार की जो औसत ऊंचाई है बच्चों वो 600 से लेकर 900 मीटर है, है ना। इसके पूरब में है आपकी, है ना, यहाँ पर है, इसके पूरब में है राजमहल की पहाड़ियाँ, और इसके पश्चिम में है, पूरब में है यहाँ राजमहल की पहाड़ी, और इधर पश्चिम में है गिर की पहाड़ी, और इसके दक्षिण में है, है ना, आपकी इलायची और नीलगिरी की पहाड़ियाँ। दक्षिण में है इलायची और नीलगिरी की पहाड़ियाँ। तो प्रायद्वीप पठार के जो विस्तार है, पूरब में राजमहल पहाड़ी से लेकर पश्चिम में गिर की पहाड़ियों तक और दक्षिण में आपकी इलायची और नीलगिरी की पहाड़ियों तक पाया जाता है। ठीक है, इस पठार के पश्चिम और में उत्तरी पश्चिमी भाग में, यानी ये वाला जो भाग है, यहाँ काली मिट्टी जो है वो पाई जाती है। यानी मुख्य रूप से भारत में सबसे ज़्यादा काली मिट्टी जो है इस पठार के इस उत्तरी पश्चिमी भाग में जो है वो पाई जाती है, है ना। ये पूरा काली मिट्टी का क्या है बच्चों, क्षेत्र है। तो ज़्यादातर इस पठार के उत्तरी पश्चिमी भाग में काली मिट्टी जो है वो पाई जाती। उच्चावच लक्षणों की दृष्टि से या उच्चावच लक्षणों के अनुसार इस पठार को तीन भागों में बांटा जा सकता है। पहला है दक्कन का पठार, दूसरा है मध्य उच्च भूभाग और तीसरा है बच्चों उत्तरी पूर्वी पठार। तो उच्चावच, उच्चावच का मतलब होता है ऊंचा नीचा भूभाग ना, इसको बोलते उच्चावच। तो उच्चावच लक्षणों के अनुसार इस भाग पठार को तीन भागों में बांटा जा सकता है, दक्कन का पठार, मध्य उच्च भूभाग और तीसरा है उत्तरी पूर्वी पठार। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे दक्कन का पठार।
दक्कन का पठार है कहाँ बच्चों? तो दक्कन का पठार जो है वो नर्मदा नदी के दक्षिण में, ये जो ब्लू कलर से मैंने नदी बनाई है ये वाली, ये नर्मदा है और ये है ताप्ती। तो नर्मदा के जो दक्षिण का भाग है, ये नीचे वाला भाग है ना, ये कहलाता है आपका, यहाँ मैं नंबर डाल देती हूँ, ये कहलाता है दक्कन का पठार। यानी यहाँ नर्मदा के दक्षिण से लेकर यहाँ तक, यानी ये कहलाता है दक्कन का पठार। ठीक है, दक्कन का पठार जो है वो इसके पश्चिम में है पश्चिमी घाट, है ना। अगर आप मैप में देखें तो इसके पश्चिम में है पश्चिमी घाट की पहाड़ी। ये ब्राउन कलर से जो मैंने दिखाई ना बच्चों, ये पहाड़ी है, इसको घाट बोलते हैं ना, पश्चिमी घाट, है ना। और इस पठार, दक्कन के पठार के पूरब में आप देखिए ब्राउन कलर से मैंने ये पहाड़ियाँ अलग-अलग बनाई है। इस अलग-अलग पहाड़ी को बोलते हैं पूर्वी घाट की पहाड़ी। तो इस दक्कन के पठार के पश्चिम में पश्चिमी घाट की पहाड़ी और पूरब में क्या है बच्चों, पूर्वी घाट की पहाड़ी। ठीक है, और उत्तर में कौन-कौन सी पहाड़ी है इस दक्कन के पठार के? तो ये है आपकी, मैंने देखिए लिखा है सतपुड़ा की, सतपुड़ा, इसके बाद महादेव और उसके बाद मैकाल। तो उत्तर में है सतपुड़ा, महादेव, मैकाल, पश्चिम में पश्चिमी घाट की पहाड़ी, पूरब में पूर्वी घाट की पहाड़ी है। तो ये पहाड़ियाँ इसको क्या हैं, चारों तरफ से घेरे हुए। प्रायद्वीप पठार की सबसे ऊंची चोटी पता है बच्चों आपको क्या है? तो प्रायद्वीप पठार की सबसे ऊंची चोटी है अनायमुंडी। क्या है? अनायमुंडी। अनायमुंडी जो है वो प्रायद्वीप पठार की सबसे ऊंची चोटी है, या हम बोल सकते हैं दक्षिण Bharat की सबसे ऊंची चोटी है। और ये है कहाँ? ये है अन्ना अन्नामलाई की जो पहाड़ियाँ हैं पश्चिमी घाट में, अन्नामलाई की पहाड़ियाँ है ना, अन्नामलाई की पहाड़ी में है स्थित ये अनायमुडी। तो ये दक्षिण Bharat की या प्रायद्वीप पठार की सबसे ऊंची चोटी है। दूसरी सबसे ऊंची चोटी जो है प्रायद्वीप पठार की वो है दोदा बेटा। क्या नाम है उसका? दोडा, डोडा बेटा। डोडा बेटा कहाँ है? नीलगिरी की पहाड़ी में। तो ये प्रायद्वीप पठार की दो सबसे ऊंची क्या है, चोटियां हैं। अनायमुंडी जो पश्चिमी घाट में अन्नामलाई की पहाड़ियों में है, और दूसरी सबसे ऊंची चोटी डोडा बेटा है जो नीलगिरी की पहाड़ी में क्या है बच्चों, स्थित है। आगे चलते हैं।
अब आता है प्रायद्वीप पठार का दूसरा भाग, जिसको हम बोलते हैं मध्य उच्च भूभाग। मध्य उच्च भूभाग कहाँ है बच्चों? तो पश्चिम में मध्य उच्च भूभाग जो है वो पश्चिम में या नर्मदा के उत्तर का जो भाग है ये है ना, नर्मदा के उत्तर का जो भाग है इसको बोलते हैं मध्य उच्च भूभाग। यानी इसकी जो पश्चिमी सीमा है वो अरावली पर्वत, अरावली की पहाड़ियाँ बनाती हैं। यानी मध्य उच्च भूभाग ये, ये जो नर्मदा के ऊपर का हिस्सा है ये कहलाता मध्य उच्च भूभाग। तो मध्य उच्च भूभाग का जो की जो पश्चिमी सीमा है वो अरावली की पहाड़ियाँ क्या करती हैं, बनाती हैं। और इसके बाद इसकी जो दक्षिणी सीमा है, आप देख सकते हैं मैप में, इसकी दक्षिणी सीमा सतपुड़ा पर्वत है ना, इसकी दक्षिणी सीमा सीमा सतपुड़ा पर्वत निर्धारित कर द्वारा बनाई जाती हैं। और आगे इसकी सब पूर्वी सीमा जो है वो राजमहल, ये राजमहल की पहाड़ी ना, तो इसकी मध्य उच्च भूभाग की जो पूर्वी सीमा है वो राजमहल की पहाड़ियों तक क्या है, फैली हुई है। इस भाग की जो समुद्र तल से ऊंचाई है बच्चों वो है 700 मीटर से लेकर 1000 मीटर, है ना। यानी इस मध्य उच्च भूभाग की जो ऊंचाई है वो है 700 से लेकर 1000 मीटर। इस मध्य उच्च भूभाग से कई सारी नदियां निकली हैं, विशेषकर जो हमारी यमुना की सहायक नदी है जैसे चंबल वगैरह, चंबल वगैरह जो है वो इसी मध्य उच्च भूमि की जो विंध्याचल और जो कैमूर की पहाड़ियां हैं यहाँ से निकलती हैं, ठीक है। केवल जो चंबल की सहायक नदी है आ, आपकी आ, वो कहाँ से निकलती है आपकी बनास, वो अरावली से निकलती है। तो चंबल की सहायक बनास जो है वो अरावली से निकलती है। बाकी जो है यमुना की चंबल और आपकी आ, दूसरी सहायक नदियां हैं वो सभी जो हैं विंध्याचल विंध्याचल और कैमूर की पहाड़ियों से निकलते। तो विंध्याचल, कैमूर और अरावली ये इसी मध्य उच्च भूभाग पर क्या हैं, स्थित हैं। मध्य उच्च भूभाग का जो पूर्वी विस्तार है ना, मध्य उच्च भूभाग का जो पूर्वी भाषी भाग विस्तार है वो राजमहल की पहाड़ियों तक पाया जाता है। राजमहल की पहाड़ियों के दक्षिण में ये वाला जो भाग है इसको हम बोलते हैं छोटा नागपुर का पठार, जो खनिजों के लिए क्या है जाना जाता, खनिज पदार्थों के लिए जान महत्वपूर्ण है। तो मध्य उच्च भूमि भूभाग का जो पूर्वी विस्तार है वो राजमाल, राजमहल की पहाड़ियों तक है और इसी राजमहल की पहाड़ी के दक्षिण में छोटा नागपुर का पठार है बच्चों, जो खनिज पदार्थों का क्या है, भंडार है। हो गया। अब चलते हैं प्रायद्वीप पठार का तीसरा भाग है, वो है उत्तरी पूर्वी पठार, है ना। कौन सा पठार? उत्तरी पूर्वी। अब ये तीसरा भाग कहाँ है? तो तीसरा भाग जो है वो है हमारा मेघालय राज्य में। ये हमने दिखाया है ना, गारो, खासी और जैंतिया, ये तीन पहाड़ियाँ। ये तीनों पहाड़ी कहाँ है? मेघालय में है, मेघालय राज्य में है ना। तो उत्तरी पूर्वी पठार जो है, ये पठार वास्तव में जो हमारा प्रायद्वीप पठार है, यानी जो हमारा दक्षिण का पठार है, इसी का ही क्या है बच्चों, भाग है। कौन सा भाग है? विस्तारित भाग है, है ना। इसी प्रायद्वीप पठार का ही ये भाग है। कौन? उत्तरी पूर्वी पठार, है ना, जो भ्रंश प्रक्रिया के द्वारा, है ना, भ्रंश यानी फॉल्ट, दरार पड़ी, है ना, बीच में यहाँ दरार पड़ने से, फॉल्ट लाइन बनने से ये पठार जो था वो बीच से क्या हो गया, टूट गया और आधा भाग इसका सरक कर किधर आ गया, मेघालय की ओर, जिसको आज हम गारो, खासी और जैंतिया की पहाड़ियों के नाम से क्या है, जानते हैं। तो गारो, खासी, जैंतिया की पहाड़ी जो है वो वास्तव में प्रायद्वीप पठार का ही क्या है, हिस्सा है, जिसको हम उत्तरी पूर्वी पठार के नाम से आज जानते हैं। ठीक है, कैसे ये अलग हो गया? फॉल्ट बनने से, भ्रंश है ना प्रक्रिया के द्वारा प्रायद्वीप पठार का ये भाग जो था वो मुख्य पठार से क्या हो गया, टूट कर अलग हो गया, है ना। और इस उत्तरी पूर्वी पठार को जो मेघालय में है, हम आज गारो, खासी और जैंतिया आदि के नाम से है जो है वो जानते हैं। तो आज ये पठार गारो, खासी और जैंतिया के नाम से जो है वो जानी जाती है। तो ये हो गया बच्चों भारत का तीसरा भौतिक है ना भाग या भू आकृति भाग या खंड। तो आज हम लोगों ने दो खंड पढ़ लिए, उत्तरी भारत का मैदान और तीसरा पढ़ लिया हम लोगों ने प्रायद्वीप पठार। अब बचे हैं हमारे भारतीय मरुस्थल और द्वीप समूह, ये हम लोग अगले भाग में पढ़ेंगे। Thank you बच्चों। अगर आपको कुछ समझ में ना आया हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं बच्चों, ठीक है, बाद में। Thank you.